आप लोग का स्वागत है और आज मैं आप लोग यहाँ पे Samsung के Galaxy H10 का एक Unboxing और एक Overview यहाँ पे जो वो देने वाला हूँ और फिलाल के लिए यहाँ पे मुझे जाते हैं कैसे लगता है अभी तक का India में यह one of the most powerful flagship smartphone आपको देखने को मिलता है flagship के अलावा भी इसमें काफी सारे ऐसे युनीक फीचर से जो आप लोग को यहाँ पे में इस वीडियो में बताने वाला हूँ अभी इंडिया में Samsung ने इनको भी Announce कर दिया है और Official Price भी यहाँ पे निकल कर आचुके अगर आपको interest है तो मैंने description में link दिया हूँ आप वहाँ पे जाके इसको purchase कर सकते हैं इंडिया में हमें हमें जो वो S10e, S10 और S10 Plus देखने को मिलता है यह S10 जो Plus है इन सारे S10 का सबसे premium variant है अब यहाँ पे मैं अगर S10 Plus की price की बात करता हूँ तो हमारे पास जो variant है वो 8GB RAM, 180GB वाला है जो start होता है 73,900 से प्राइस ज्यादा है क्योंकि flagship phone है और आपको features भी वैसे ही मिलता है और Samsung यह हमें पता है तो आपको अगर पसंद है तो आप जाके इसको ले सकते उसके अलावा इसका आपको 8512 वाला भी variant मिलता है जो 91,900 का है और एक आपको 12GB RAM और 1TB की storage वाला मिलता है जो 1,17,900 रुपे का है तो कुछ इस तरह की आपको देखने को मिलता है यह वीडियो आप देखते रहे हैं मैं आप लोगको S10 Plus के बारे में सारे जान करें दूँग और S10 जो वा कुछ 66,900 चे श्टार्ट होता है और पीछे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर दूस्तों की सारी highlighting features यहाँ पर जो मेंचन की गई है मैं आप लोग यहाँ पर इसके specs बाता रहता हूँ आपको यहाँ पर इसमें जो 6.4 इंच की एक curved Super AMOLED जो डिस्पे देखने को मिलता है और recently यहाँ पर display made ड्वारा इसको one of the best display भी बताया गया था तो display की मामले में आपको कोई issue नहीं होगा उसके अलावा आपको HDR10 पर certified यह display मिलता है मतलब यहाँ पर आप लोग को जो movies वगरा देखते हैं और जो color होता है picture की quality होती है वो बहुत ही कमाल की होने वाल इंडिया में में Exynos 9820 वाला प्रोसेसर मिलता है जहाँ पर इसके अंदर आपको जो Android score निकल कर आया था वो 3,30,000 के असपर साया था और obviously जब मैं इसमें गेमिंग किया था PUBG केला था मैं अच्छ में HDR के अंदर PUBG केल रहा था मुझे बिलकुल भी lag stutter वगरा देखने को नहीं यह वही same camera है जो आपको H10 में देखने को मिलता है आपको 12MP का main camera मिलता है जो कि F1.5 से F2.4 तक का मिलता है जो कि एक variable aperture वाला है आपको OIS भी मिल जाता है आप उसमें OIS के इस्तेवाल कर सकते है उसके अलावा यहापे 16MP वाला आपको ultra wide camera मिलता है F2.2 के उपर है उसके जो देखने को मिलती है तो camera तो भाई पूछो मत यह Samsung के बाई kill कर दिया है camera बहुत जबर्दस आपको मिलता है उसके अलावा यहापे सामने की दरवा आपको जो infinity O वाली जो display उसके उपर आपको dual selfie camera देखने को मिलता है Samsung S10 में single है इसमें आपको dual मिलता है आपको dual pill shift यहाप आप मिलता है और quality तो भाई selfie बहुत ही बड़ी आपको देखने को मिलती ही काफी अच्छा optimize उनने selfie camera को किया और selfie में इसको अपने DXO mark में भी सबसे जादा जो वो score आया था उसके अलावा यहापे आपको ultrasonic fingerprint scanner देखने को मिलता है यह world का पहला smartphone है S10 की जो series ही यह पहले smartphone है जो ultra sonic fingerprint scanner के साथ में आपको देखने को मिलते है जो बहुत ही fast है चाहे आपके उंगली हाद गीले हो कैसे भी हो आप उसको open करो वो open हो जाएगी और बहुत ही बड़ी है बैटरी की बात करते है यहाँ पर दोस्तों आप लोगो 4100MH की बैटरी मिलती है बहुत ही अच्छी ब बैटरी आपको इस बात जो देखने को मिल रही है उसके अलावा यहाँ पर जो मेरे पास वेरेंट आया वह 8128 तो मतलब इसमें आपको जो कलर मिलता है वह प्रिजम वाइट है और भी कलर मिलेगा आपको प्लस यहाँ पर यह ग्लास बैक में मिलता है जुसमें भी आपको Gorilla Glass 6 के production दी कही है लेगिन जो 8512 है और 12 जो 1TB वाला है वो आपको ceramic back में मिलेगा तो वो तरह से और ज्यादा प्रेमियम हो जाता है उसके अलावा यहाँ पर आप आप लोगो wireless power share का support मिलता है मतलब आप इसमें reverse charging कर सकते हैं wirelessly अगर आपके बसको supported device है तो आप इसके पीछ लगा तो और यहाँ पर यहाँ पर चार्जिंग पैट की तरह काम करके उसको चार्ज करेंगा उसके अलावा यहाँ पर आप लोगो wireless charging का भी support मिलता है प्लस यहाँ पर आप लोगो इसके इंदर जो वो fast charger भी प्रोवाइट के आगिया है तो यह fast charge भी आप इसको कर सकते हैं साथ में IP68 water और dust resistant है जी हाँ मतलब आपको यह भी इसमें चुको support देखने को मिल जाता है मतलब और भी बहुत सारे features मिलते है बाई मतलब तो यह एक flagship phone हो तो भाई फीचर तो भर-बर के देगा है तो हमने यहाँ पर box को open कर दिया आपको सबसे विल आपको phone दिखाई देता है और कुछ इस तरह की आपको यहाँ पर यह फोन मिल रहा है मेरे पास जैसी की मेरे काद है यह प्रिजम वाइट है और एक ग्लास बैक है Gorilla 6 की production आपको मिलती है horizontally आप देखेंगे camera आपको कुछ इस तरह की का देखने को मिलता है तो बहुत ही बढ़िया आपको यहाँ पर बॉपर वाले box में ही यहाँ पर कुछ गुछ उन्होंने दिया है और आपको कुछ documentation वगरे मिलेगी आपको निकाल के दिखा देता हूँ तो यहाँ पर सबसे बढ़िया है जिससे आप आप फोन को प्रड़ेक कर सकते हैं आपको कुछ documentation वगरे यहाँ पर मिल जाते हैं अच्छा यह आपको USB Type-C C Cable है कुछ इस तरी की आपको यहाँ पर देखने को मिलता है उसके अलावा यहाँ पर फाइनले आपको AKG tuned यहाँ पर कुछ यह पोन की तरफ यहाँ पर सबसे पहले अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर इमारे फोन की तरफ सबसे पहले अगर आ के साथ में फोन मिलता है तो यहाँ पर यह पहला स्पीकर है और दूसरा स्पीकर उपर यह पीस में आपको Dolby का सपोर्ट मिलता है तो अच्छी बात है 3.5mm audio jack मिल रहा है तो थैंक्फुली नहीं बोलूगा क्योंकि Samsung देता ही है तो इसलिए में थैंक्फुली यहाँ पर बो बहुत ही उपर है यार यह देखिंगे उंगली को उपर करना पड़ता है अगर आप फोन ऐसे यूज करते हो तो यहाँ पर होता तो बैटर होता है काफी उपर है अब मुझे पता ने Samsung ने इतना उपर इसको क्यों डाल दिया है उसके अलावा यहाँ पर आगर आप उपर की इसको अब सब्सक्राइब मलता है तो एक अलागी फील यहाँ देख्टे है विडियो न इसके इंडर तो यहां पर आप देखेंगे यह सॉफ्टेयर इंफर्मिशन वर्जिन है तो श्याद एक अपडेट आया होगा और उसके अंदर उन्हें कुछ और नहीं चीज़े फिक्स करी होगी उसके लाब इंटरफेस देखेंगे तो आपको यहां पर कुछ इस तरह की का मिलता है रेसी तु वेक वाला भी है इस तरह की से लायट चल लोग जाती है तो अरह याले छितोव मेरा अपड़ेस डिटक करे लिया वह अपको फिर कंठ योब हो नहीं करता हूँ बहूत ही तो बहुत ही ज्यादा फास्ट ही है तो यह वाला बहुत ही ज़्यादा फास्ट यह देखेंगे कमाल का आपको फेस को देखते हैं खुलता नहीं है आप खुल गया क्या बात है फिर से एक बाद दिखा नेता हूं क्या बात है अच्छा खुल जाता है कभी टाम लगता है एनिवेज यहां पर चलो यह ऑप्टिमाशिन का खेले अगर थोड़ा ऑप्टिमाश करें तो बेटर होगा एनिवेज यह दोस्तों कुछ सैंसंग का एच 10 प्रस थोड़ा से कैमेरे की सैंप्रस आपको में दिखा रहा उसके अलावा 960 fps पर आप स्लो मोशन भी इसमें वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और बहुत सारे मिलते फीचर्स तो इतनी कूट-कूट के बरे इसके अंदर कि मैं क्या पता हूँ बाई एक प्ला फ्लैक्शिप लेवल कैमेरा आपको मिल जाता है फूड, पैनरोमा प्रो, लाइफ फोकस, ये वो, आप पिचर के क्वालिटी तो बड़ी आया एक दम जबर्दस आपको पिचर्स मिलती है, रियर फेसिंग तो इतना चॉप्टिमाइस किया कि मैं आपसे क्या पता हूँ, कि ऐसे क्वालिटी वाला कैमेरा आपको बहुत ही कम देखने को मिलता है, उस वो भी मैं आप लोग के लिए यहाँ पर लेकिया हूँगा, मिलते हैं आप से लोड़ों में एक ने वीडियो के साथ, तिल देन वे ग्रेट दे और अलवेस कीप स्मालिंग